जबलपूर में निर्माडा धीन मकान से निकली लोही की रोट्स के बीच फसे बंदर का दो घंटे तक रेस्क्यू उपरेशन किया गया वनविभाग के टीम ने रेस्क्यू उपरेशन चलाते हुए एक बंदर की जान बचा ली घटा शहर के रामपूर इलाके की है बंदर को रोट्स के बीच फसाद देखकर स्थानी लोगों ने डायल हंड्रेट को सूचना दी जिसकी जानकारी पर वनविभाग के टीम मौके पर पहुच गई टीम ने कटर के जरिये निर्माणा धीन मकान की लोहे की रोट काटी और बंदर की जान बचा ली हाथसे में घायल बंदर को इलाज के लिए जबलपूर के विटनरी अस्पताल में भरती कराया गया है इधर बंदर का ये रेस्क्यो ऑपरेशन देखने के लिए शहर के रामपूर इलाके में लोगों की भारी भीर लग गई